Hello students, welcome to the online classes of SardarVallabhbhaiPatel EnglishMedium School Yawal. Today we are going to learn standard 4th subject English Grammars chapter number 4 the articles A and the. So students, आज हम पढ़ेंगे हमारे आर्टिकल्स। आर्टिकल्स कितने होते हैं? तीन होते हैं, ए, एन और द। तो सबसे पहले हम इसके कुछ रूल्स है उसे जान लेते हैं कि इन आर्टिकल्स का यूज़ कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले जो है ए नंबर में दिया हुआ है the articles a an the. First है as you know the words a an and the are called the articles, they are use before nouns. तो आप सब लोग जानते हैं कि ए एन द जो होते हैं वो आपके आर्टिकल्स, लेख जिसे हम लेख कहते हैं हिंदी में, या आपके आर्टिकल्स होते हैं। They are use before nouns, जिन्हें नाउन्स के पहले यूज़ किया जाता है। सेकेंड नंबर में the articles a and an are called the indefinite articles. तो जो ए और एन है उन्हें अनिश्चित लेख या अनिश्चित आर्टिकल्स कहा जाता है, इनडेफिनाइट आर्टिकल्स कहा जाता है। थ्री नंबर है the articles the the is called the definite articles. अच्छा, निश्चित, निश्चित लेख या निश्चित आर्टिकल कहा जाएगा। अब बी पे देखेंगे हम यूज़ द इनडेफिनाइट आर्टिकल्स। अब हम अनिश्चित आर्टिकल्स का यूज़ ए और एन का यूज़ किस प्रकार से करते हैं हम यहाँ पर पढ़ेंगे रूल्स में। First, the article a is used before nouns beginning with the consonants and vowels that sound like the consonants. सबसे पहले है कि जो व्यंजन होते हैं कॉन्सोनेंट, जब हम ए का यूज़ करते हैं तो जो व्यंजन होते हैं व्यंजनों के पहले किया जाता है। आपके जो व्यंजन होते हैं कॉन्सोनेंट्स होते हैं तो उसके पहले हम ए का यूज़ करते हैं और ऐसे वॉवल्स के पहले हमें यूज़ किया करना होता है ए का, जिसका उच्चारण या जिसे जिसका जो साउंड होता है जब हम, हम बोलते हैं तो वो लिखा हुआ तो वॉवल्स होता है पर उसका उच्चारण कॉन्सोनेंट्स के तरह या व्यंजनों के तरह किया जाता है। कुछ एग्जाम्पल यहाँ पर दिए हुए हैं। अ पिजन, यहाँ पे पी क्या है? कॉन्सोनेंट्स है अर्थात व्यंजन है। अ हाउस, अब यहाँ पर जो यू है वो क्या है? वॉवल्स है, पर उसका जब हम उच्चारण करते हैं तो वो उच्चारण इस प्रकार से अ नियन होता है। तो यहाँ पर वॉवल्स का उच्चारण नहीं हो रहा है, उच्चारण वॉवल्स का एक कॉन्सोनेंट या व्यंजन की तरह से हो रहा है तो हम इसके आगे ए का यूज़ करेंगे। वैसे ही अ वन मैन बैंड, इसका भी यूज़ हमने यहाँ पर ए में किया है, नाउन्स के पहले ए लगाया है। अब सेकेंड जो है रूल्स वो क्या है, the articles and is used before nouns beginnings with vowel sounds and words beginning with a silent H. अब एन का यूज़ जो होता है, एन का यूज़ हम कब करते हैं, जब कि किसी भी नाउन्स के पहला वर्ड जो होता है वो वॉवल से शुरू होता है, स्वर से शुरू होता है। और दूसरा हम एन का यूज़ तब भी करते हैं जब एच साइलेंट होता है, जिसका उच्चारण हम साइलेंट रूप में करते हैं, अर्थात एच से स्पेलिंग चालू होती है पर हम उसका उच्चारण एच के रूप में नहीं करते हैं। जैसे नीचे कुछ एग्जाम्पल दिया है, सबसे फर्स्ट में है जो एग्जाम्पल है वो बिगिनिंग्स विथ वॉवल से शुरू हो रहा है, वॉवल से शुरुआत हो रही है। एन इंसिडेंट, तो यहाँ पे हमने उसका यू एन लिखा यहाँ पर यूज़ किया है। उसी के साथ में एन ऑफिसर, तो ओ क्या है, वॉवल है, तो इसके पहले हमने क्या लगाया, एन लगाया है। अब है एन एम्पायर, तो जो अंपायर होता है उसके पहले यू है स्पेलिंग में, तो यू के पहले क्या लगाएँगे हम, नाउन्स में यू आ रहा है इसलिए हम एन का यूज़ करेंगे। अब यहाँ पर आपको सेकंड जो है कि words beginning with a silent H, तो वर्ड का जो शुरुआत हो रही है वो साइलेंट एच के साथ हो रही है, जैसे एन और एन एयर, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एच जो है वो साइलेंट है, है, इसलिए हम उसके पहले इन नाउन्स के पहले हम क्या लगाएँगे, एन लगाएँगे। नेक्स्ट थ्री नंबर में है the article a और an are use to refer to some indefinite person और thing. I have a thing, sorry, the articles a और an are use to refer to some indefinite person और थिंग। तो ए और एन का जो उपयोग होता है वह कब किया, तब भी किया जाता है जब कोई व्यक्ति या वस्तु है वो अनिश्चित में है, अनिश्चित है या उसका कोई निश्चित निर्धारित रूप नहीं है, अनिश्चित है, तो हम उसके पहले भी, नाउन्स के पहले भी हम ए का या एन का यूज़ करेंगे। जैसे कि यहाँ पर दिया है एग्जाम्पल में I have a friend, अब मेरा एक दोस्त है, अब कौन सा है, निश्चित है क्या, कौन है, यह भी निश्चित नहीं है, तो इसीलिए हमने फ्रेंड के पहले जो नाउन है उसके पहले क्या उपयोग किया है, ए। और एफ जो है वो कॉन्सोनेंट्स है, तो कॉन्सोनेंट्स के पहले या व्यंजनों के पहले ए को लगाया जाता है। उसी के बाद में है We have bought a TV set. अब टीवी सेट है वो भी कोई निश्चित नहीं है कौन सा टीवी सेट है या क्या, तो निश्चित नहीं है, इसलिए उसके पहले भी ए को लगाया गया है। फोर्थ नंबर में है the articles ए और an are use before singular countable nouns to mean one. अब देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है कि सिंगुलर, सिंगुलर काउंटेबल अर्थात कोई भी चीज़, वस्तु या पर्सन है, अगर वो एक है तो उसके पहले भी हम ए और एन का यूज़ करेंगे उनके रूल्स के अनुसार। जैसे यहाँ पर दिया हुआ है I have a friend in Tokyo, तो मेरा एक मित्र है जो टोक्यो में रहता है। अब कि, अ, फ्रेंड है तो वह एक है, सिंगुलर है, तो वहाँ पर ए का यूज़ किया जाता। अब give me a an orange from that basket, अब यहाँ पे ओ वोवल्स है इसलिए एन का यूज़ हुआ है, एन का। और जो बा-, जो फ्रूट है वो क्या है, सिंगुलर है, एक ऑरेंज है ओनली, तो इसीलिए यहाँ पर एन का प्रयोग हुआ है। इसी तरह का इन्हीं सभी नियमों को ध्यान में रखते हुए आपको ये एक्सरसाइज को सॉल्व कर, अ, करना है और आपको अच्छे से रीड भी ये सभी रूल्स करने हैं। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज को देखेंगे हम। स्टूडेंट्स, हमने इसके पहले ए और एन का यूज़ पढ़ लिया है, उसके रूल्स को जान लिया है। अब हम पढ़ेंगे scene use of the definite article the. तो निश्चित लेख या डेफिनाइट आर्टिकल जो होता है वो होता है द, उसका यूज़ कैसे किया जाता है हम इस रूल्स में पढ़ेंगे। First, the article the is use to point out some particular person और थिंग। तो द का यूज, जो the article होता है उसका यूज किसी पर्सन को जब हम केंद्रित करके, पर्सन या किसी चीज़ को हम केंद्रित करके या उसको दर्शाते हुए उसके बारे में बोलते हैं या बात करते हैं या सेंटेंस को लिखते हैं, तब हम यहाँ पर उस नाउन्स के आगे क्या लगाएँगे, द का यूज़ होगा। जैसे कि he is the one I told you about yesterday. कल यह वही था जिसके बारे में तुमने मुझ, अ, मैंने तुम्हें कल बताया था। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, द का यूज़ हुआ है। किसी पर्सन को हम पॉइंट करके बोल रहे हैं तो इसलिए हम उसके पहले क्या लगाएँगे, द। अब नीचे है एग्जाम्पल के रूप में I do not have the book you gave me, gave me. और मुझे या पता नहीं तुमने कौन सी बुक मुझे दी थी। अब वो बुक के लिए बोला जा रहा है, उस बुक को पॉइंट करके बोला जा रहा है, तो यहाँ पे बुक नाउन के पहले क्या लगेगा, the. Second, the article the is use to refer to something और समवन ऑलरेडी मेंशनेड अर्लियर। अब यहाँ पर ऐसे सेंटेंस में, अ, द का यूज़ किया जाएगा कि उस व्यक्ति को पहले बोल लिया गया है या उसको ऑलरेडी, अ, उसके बारे में बता दिया गया है, तो उसे जब हम आगे दर्शाएंगे, उसके बारे में जब हम आगे बात करेंगे तो उसके उस पर्सन या उस चीज़ के आगे या उस नाउन के पहले हम द का यूज़ करेंगे। जैसे for example, I got a letter from a friend, मैंने मेरे मित्र के पत्र लिखा, सॉरी uh, यहाँ पर I got a letter from a friend, मुझे मेरे मित्र का पत्र मिला। The friend wrote the letter to ask me for some money, तो मेरा मित्र मुझे कुछ पैसों के लिए बोल रहा है, मांग रहा है, अ, पैसों की बात कर रहा है या पैसे मांग रहा है। तो यहाँ पे I got a letter from a friend, अब फ्रेंड ने प-, पे-, पत्र लिखा है, तो यहाँ पर फ्रेंड एक बार हमने यूज़ कर लिया है, कौन है, मित्र। अब हम उसको जब आगे उसके बारे में बोलेंगे तो हम फ्रेंड या उस नाउन के पहले क्या लगाएंगे, द लगाएंगे। लेटर, लेटर भी एक नाउन है, उस एक चीज़ है या थिंग है जो नाउन के रूप में यूज़ हो रही है, तो उसके बारे में भी हमने पहले बोल लिया है, तो द को इसके पहले भी हम द को क्या करेंगे, लगाएंगे। अब थर्ड नंबर का रूल है the articles the is use with names of geographical phenomena, mountains, holy books और इपिक सर्कस। तो the article जो होता है उसका यूज़ हम जब जोग्राफिकल बातें होती, भौगोलिक जो चीज़ें होती है, जैसे कि हमारी अर्थ या कोई प्लैनेट या जो भी कुछ है जो कि हमारे जोग्राफिकल यूज़ में आता है, जो जिनके लिए हमने वर्ड्स दिए, उन नाउन्स के पहले भी हम द का यूज़ लगाते हैं जो कि ओनली वन होते हैं। उसी के बाद माउंटेन्स जो पर्वत होते हैं, पहाड़ होते हैं, रिवर्स के लिए भी लगाते हैं, यहाँ पे दिया नहीं है पर रिवर्स के पहले भी लगाते हैं। हॉली बुक्स या कोई पवित्र पुस्तकें होती है, ग्रंथ होते हैं, उनके पहले भी लगाए जाते हैं, पिक्स के पहले लगाए जाते हैं। महाकाव्य जो होते हैं बड़े-बड़े, उनके पहले भी द का यूज़ किया जाता है। या सर्कस, कोई विशेष स्पेशल सर्कस है या उसके पहले भी हम द का यूज़ किया जाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल the Yamuna, ये एक रिवर है, ये एक जोग्राफिकल फेनोमेना है और जो कि ओनली वन है, तो द लगाएंगे। The Bible, the sun, the Sahyadris, ये एक माउंटेन्स की रेला, रेंज है। The grand circus, तो ये सभी क्या होते हैं, अ, इन सभी के आगे हम द का यूज़ किया जाते हैं। तो इसी रूल्स को ध्यान में रखते हुए आपको जो नीचे एक्सरसाइज दी है उसे सॉल्व करना है। Filling the blanks with a an और द। तो यहाँ पे आपको ब्लैंक्स दिए हुए हैं, वहाँ पर ए आएगा कि द आएगा, उन्हें लिख, अ, पढ़ते हुए आपको रीड करके उसे समझकर यहाँ पर उसका यूज़ करते जाना है। सो चिल्ड्रंस, आपका जो ये लेसन है आर्टिकल्स का चैप्टर है वो फिनिश होता है। So childrens, good bye and thank you.